दोस्तों, इलेक्टोरल बॉन्ड, सरकारी गवाह और केजरीवाल की गिरफ्तारी, ये सब कुछ ना एक धागे से बंधे हुए हैं। इस रिपोर्ट को देखने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि आखिर जिस आदमी को गवाह मानकर ED ने केजरीवाल को गिरफ्तार किया, उस आदमी ने भर भर के भाजपा को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए फंडिंग की है। पहले तो उसी आदमी को ED ने गिरफ्तार किया था शराब घोटाले के आरोपी मानकर। बाद में जेल में बैठे-बैठे भाजपा को वो आदमी पैसा ट्रांसफर करते हुए नजर आए और फिर सरकारी गवाह बन गए। केजरीवाल का नाम इस स्कैम के साथ उन्होंने जोड़ दिया। मतलब बहुत ही सोच समझकर गंदी राजनीति के तहत arvind kejriwal को फंसाया गया। बताएंगे आगे आपको पूरा मामला क्या है, तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देशनीति पर। लेकिन दोस्तों, पहले मैं आपसे अपील करूंगी कि इस तरह की खबरें हम आप तक पहुंचा सके, इसके लिए हमें आपकी सहयोगिता की जरूरत है। तो जाते जाते सबसे पहले देशनीति को आपने सब्सक्राइब किया है या नहीं किया है वो पहले चेक कर ले। अगर नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, आम आदमी पार्टी प्रमुख और दिल्ली के sitting chief minister arvind kejriwal की गिरफ्तारी किस तरह से राजनीति से प्रेरित है, ये हर कोई आज समझ रहे होंगे। ये बात तो पहले ही कई मर्तबा मैंने कहा और सबने कहा है कि केजरीवाल की, और खुद केजरीवाल ने भी कहा था कि arvind kejriwal की गिरफ्तारी 2024 चुनाव से पहले जरूर की जाएगी। लेकिन इस गिरफ्तारी के पीछे किस तरह से एक साजिश रची गई, किस तरह से एक प्लान किया गया और इस प्लान में कौन-कौन शामिल है, वो आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। दरअसल मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि शराब घोटाले में सबसे पहला अरेस्ट जिसे किया गया था, उस आदमी ने arvind kejriwal का नाम लिया और खुद जो है वो सरकारी गवाह बन गए थे। लेकिन इस आदमी जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगी, इस आदमी ने जेल में बैठे-बैठे नरेंद्र मोदी की पार्टी भारतीय जनता पार्टी को करोड़ों की फंडिंग की है, जिसके बाद वो सरकारी गवाह बन गए और आज केजरीवाल जेल में है। तो पूरा मामला बहुत ध्यान से समझिएगा और सुनिएगा। अरविंदो फार्मा के डायरेक्टर शरत रेड्डी को प्रवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार किया था और इसके पांच दिन बाद ही इस कंपनी ने बीजेपी को पांच करोड़ रुपए का चंदा इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए दिया था। यह खुलासा 21 मार्च को स्टेट बैंक की तरफ से चुनाव आयोग को सौंपे गए डेटा में हुआ है। यानी ये जो व्यक्ति शरत चंद्रा रेड्डी जो है, ये फर्स्ट आरोपी है जो बाद में arvind kejriwal का नाम लेते हुए अप्रूवर बन गए, यानी सरकारी गवाह बन गए। इसी को शराब घोटाले के चलते ED ने सबसे पहले गिरफ्तार किया था, जो जेल में बैठे-बैठे भारतीय जनता पार्टी को करोड़ों की Donation दी, भारतीय जनता पार्टी को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए फंडिंग की, जिसके बाद वो बड़े आसानी से सरकारी गवाह बन गए। अब दोस्तों मैं आपको सिलसिलेवार तरीके से बताऊंगी कि इनकी गिरफ्तारी कब हुई और इन्होंने कब भारतीय जनता पार्टी को कितने करोड़ रुपए दिए हैं। 10 नवंबर 2022 को ED ने दिल्ली सरकार की शराब नीति से जुड़े कथित अनियमितता, आप कह सकते हैं कि घोटाले के मामले में शरत चंद्रा रेड्डी को गिरफ्तार किया था। 5 दिन बाद यानी 15 नवंबर को अरविंदो फार्मा ने 5 करोड़ रुपए का चंदा दिया। ये इन्हीं की कंपनी है, क्योंकि अब क्लियर हो चुका है किस पार्टी को चंदा दिया है और किसने दिया है। यह भी स्पष्ट हो चला है कि करीब करीब 5 करोड़ रुपए इनकी कंपनी ने भारतीय जनता पार्टी को दिए, वो भी गिरफ्तार होने के महज 5 दिन के भीतर। संयोग है या प्रयोग है, इत्तेफाक है, क्या है, ये आप खुद सोचिए। संयोग इस कदर है कि ये खुलासा उसी दिन हो रहा है जब ED के जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, ED ने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को गिरफ्तार करने पर उनके आवास पर पहुंची थी। चंदा लेने के कुछ महीने बाद मई 2023 में दिल्ली हाईकोर्ट ने स्वास्थ्य से जुड़े कारणों के आधार पर रेड्डी को जमानत दे दी। इसके एक महीने बाद जून 2023 में ED ने रेड्डी को माफी देने के लिए अदालत में अर्जी लगाई। ED ने अदालत से रेड्डी को सरकारी गवाह बनाने का आग्रह करते हुए कहा कि रेड्डी खुद स्वेच्छा से शराब नीति की सारी अनियमितताओं को यानी घोटालों को खुलासा वो खुद करेंगे। राउज एवेन्यू कोर्ट ने इस अर्जी को स्वीकार कर लिया था। सरकारी गवाह बनने के बाद अरविंदो फार्मा ने नवंबर 2023 में 25 करोड़ रुपए का एक और चंदा भारतीय जनता पार्टी को दिया। गौर करने वाली बात यह है कि यह चंदा रेड्डी को सरकारी गवाह बनाए जाने के 5 महीने बाद दिया है। अरविंदो फार्मा ने कुल 6 बार इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे, इनमें से 4 बार चंदा बीजेपी को दिया गया, वो भी कब? जब ED ने उन्हें गिरफ्तार किया उसके बाद से वो चार, 3 से 4 बार, अ, इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे और उसके जरिए भारतीय जनता पार्टी को उन्होंने फंडिंग की। अप्रैल 2021 में हैदराबाद स्थित एक कंपनी ने तेलुगु देशम पार्टी यानी टीडीपी को 2.5 करोड़ रुपए का चंदा दिया। जनवरी 2022 में कंपनी ने बीजेपी को 3 करोड़ रुपए का चंदा दिया। वहीं फिर अप्रैल 2022 में अरबिंदो फार्मा ने 15 करोड़ रुपए का चंदा भारत राष्ट्र समिति बीआरएस को दिया। जुलाई 2022 में कंपनी ने बीजेपी को 1.5 करोड़ रुपए का चंदा दिया, 5 करोड़ रुपए का चंदा दिया, फिर 25 करोड़ रुपए के आखिरी 2 Donation बीजेपी को दिए गए।
कुल मिलाकर के अरबिंदो फार्मा ने बावन करोड़ रुपए के इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे, जिनमें से साढ़े चौंतीस करोड़ रुपए बीजेपी के हिस्से में गए। प्रतिशत निकाला जाए तो बीजेपी को छियासठ प्रतिशत, sixty six percent electoral bond इस कंपनी ने दिया, जिस कंपनी के जो ओनर हैं, जो मेन आदमी हैं, वो है शरत चंद्रा रेड्डी, जिन्हें शराब घोटाले में पहले तो गिरफ्तार किया गया था और भारतीय जनता पार्टी को इलेक्टोरल बॉन्ड लगातार देने के बाद करीब करीब 30 करोड़ के आसपास का इलेक्टोरल बॉन्ड, उससे भी ज्यादा इलेक्टोरल बॉन्ड देने के चलते ED ने इन्हें सरकारी गवाह बना दी है। दिल्ली शराब नीति से अरबिंदो फार्मा का संबंध क्या है, इसे समझने की जरूरत है। अरबिंदो फार्मा हैदराबाद स्थित फार्मास्यूटिकल कंपनी है, जिसकी शुरुआत 1986 में हुई थी। कंपनी का नाम दिल्ली शराब नीति के कथित घोटाले से जुड़ा हुआ है, जिसमें मुख्य आरोपी दिल्ली सरकार में दो प्रमुख पदों पर बैठे दो लोग थे। दोस्तों, आम आदमी पार्टी के नेतृत्व वाली दिल्ली सरकार ने नवंबर 2021 में शराब नीति लागू थी लागू की थी, लेकिन भ्रष्टाचार के आरोपों के बीच सितंबर 2022 के आखिर में इसे रद्द कर दिया। ED के मुताबिक रेड्डी साउथ ग्रुप का हिस्सा थे, जिसने कथित तौर पर आपको 100 करोड़ रुपए का भुगतान किया था, जिसका इस्तेमाल गोवा चुनावों के लिए किया गया था। महज 100 करोड़, महज 100 करोड़ जिसे भारतीय जनता पार्टी फूंक मारकर चुनावों में उड़ा देती है। वो पैसा कहां से आती है किसी को पता नहीं चलता। क्या उसके साथ सरकार समझौता कर रही है? क्या पूंजीपतियों के साथ सरकार समझौता करती हुई नजर आ रही है? क्या आम जनता के साथ धोखा करके भारतीय जनता पार्टी इतना कमाती है इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए, चंदे के जरिए, कि इस तरह के 2000-3000 करोड़ रुपए वो चुनाव में उड़ा देती है? उस पर कोई कार्रवाई नहीं, लेकिन 100 करोड़ का 100 करोड़ का स्कैम दोस्तों, जो 100 करोड़ शराब घोटाले से, ये आरोप लगाया गया कि शराब घोटाले से आ, मिली ये 100 करोड़ भारत आम आदमी पार्टी ने गोवा में खर्च किए थे। ED ने अदालत को बताया था कि रेड्डी कथित घोटाले के प्रमुख लाभार्थियों में से एक थे। आरोप था कि ये गिरोह दिल्ली के शराब बाजार के 30% हिस्से को नियंत्रित करता था। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया इस मामले के मुख्य आरोपियों में से एक हैं और फरवरी 2023 से जेल में हैं। फाइनेंशियल एक्सप्रेस के मुताबिक ये जो शरद चंद्रा रेड्डी है, शरद चंद्रा रेड्डी की गिरफ्तारी के बाद अरबिंदो फार्मा के शेयरों में ग्यारह दशमलव छह नौ फीसदी की गिरावट आई। हालांकि इस नुकसान के बाद कंपनी ने रेड्डी की गिरफ्तारी के बाद 5 करोड़ रुपए का चंदा इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए भारतीय जनता पार्टी को कैसे दी, ये एक बड़ा सवाल है। ED की तरफ से रेड्डी को सरकारी गवाह बनाए जाने के बाद एजेंसी ने कहा कि वो स्वेच्छा से दिल्ली सरकार की शराब नीतियों की जो अनियमितता है उसका खुलासा करेंगे। अरबिंदो फार्मा ने अप्रैल 2021 से नवंबर 2030 के बीच कुल बावन करोड़ रुपए का चंदा दिया।
चंदे की सबसे बड़ी रकम जो है वो भारतीय जनता पार्टी को दिया गया था और ये बाद में जो है सरकारी गवाह बन जाते हैं महज पांच महीने बाद। तो दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो शराब घोटाला है जिसे लेकर के अरविंद केजरीवाल की एक सिटिंग सीएम की रातों रात गिरफ्तारी होती है और वो भी इस तरह से गिरफ्तारी होती है कि बृहस्पतिवार यानी थर्सडे रात को उनकी गिरफ्तारी होती है, जबकि फ्राइडे पूरा दिन जो है सुप्रीम कोर्ट और PMLA court में ही पूरा मामला घिस घिस जाएगा। उसके बाद सैटरडे है, उसके बाद संडे है, उसके बाद होली की छुट्टी है, ताकि अरविंद केजरीवाल इस बार की होली जो है वो जेल में मनाएं। इसकी पूरी तैयारियां की गई थी पहले से। और प्लानिंग किस तरह से हुई कि शराब घोटाले के जो मुख्य आरोपी जिन्हें सबसे पहले अरेस्ट किया गया था रेड्डी को, शरद चंद्रा रेड्डी, इनकी गिरफ्तारी सबसे पहले होती है। गिरफ्तारी होने के महज पांच दिन बाद पांच करोड़ का चंदा वो भारतीय जनता पार्टी को दे देते हैं। उसके बाद उनका हेल्थ इशू कहकर वो उन्हें ED कहीं ना कहीं आ, कोर्ट में बेल करवा देती है, वो बाहर आ जाते हैं बेल पर। उसके बाद करीब करीब 25 करोड़ रुपए का चंदा वो भारतीय जनता पार्टी को फिर से देते हैं और उसके बाद वो सरकारी गवाह बन जाते हैं और साथ ही साथ अरविंद केजरीवाल का नाम वो इस पूरे शराब घोटाले में घसीट कर ले आते हैं। ऐसे में इस व्यक्ति को जिस तरह से छूट दी गई, इन्हें सरकारी गवाह बनाया गया और इस व्यक्ति ने जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी को फंडिंग की है, ये सब कुछ एक सवाल, एक बड़ा सवाल पैदा करता है कि आखिर किस राजनीति के तहत, किस साजिश के तहत अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हुई है। इसका पर्दाफाश पूरी तरह से इस रिपोर्ट ने दोस्तों कर दिया है। अब आप हमें बताइए, आपको क्या लगता है, क्या अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी जो हुई है क्या वो राजनीति से प्रेरित है? क्या एक सोची समझी साजिश के तहत अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया है? क्या 2024 का जो चुनाव है उसमें अरविंद केजरीवाल नरेंद्र मोदी के आगे, भाजपा के आगे खड़े ना हो सके, इसी के इंतजाम भारतीय जनता पार्टी ने की है? क्या ED ने की है? क्या ED से करवाई गई है? आप अपनी राय कमेंट कर हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी आपसे मैं अपील करूंगी कि इस रिपोर्ट को दोस्तों दबा करके शेयर करें, हर एक सोशल मीडिया पर शेयर करें, ताकि सच क्या है वो हर किसी तक पहुंचे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, आपसे फिर होगी मुलाकात। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।